Team India के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है और वो खुशखबरी ये है कि जो Team India में नंबर चार की प्रॉब्लम ओडीआई cricket में देखने को मिल रही है, वो बहुत जल्द सॉल्व होने वाली है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, shreyas iyer जल्द ही cricket में वापसी कर सकते हैं और ऐसा हम नहीं कह रहे, ऐसा कहा है इंडिया के कैप्टन Rohit Sharma ने। Rohit Sharma ने एक इवेंट के दौरान एक स्टेटमेंट दी है और उस स्टेटमेंट में उन्होंने बताया है shreyas iyer के अपडेट के बारे में, उनकी हेल्थ के बारे में और साथ ही साथ उन्होंने इस बात पर बयान दिया है कि इंडिया को आईसीसी ट्रॉफी जीतना अब कितना ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए इस वीडियो में बताते हैं आपको Rohit Sharma की स्टेटमेंट। shreyas iyer अपनी पूरी फिटनेस हासिल करने की राह पर हैं, इसलिए वर्ल्ड कप से पहले हम फिंगर क्रॉस कर सकते हैं। हमें आईसीसी टूर्नामेंट जीतने की ज़रूरत है। हम किसी भी साल की तरह भारत के लिए ट्रॉफी जीतने का सबसे अच्छा मौका पाने के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करेंगे। तो जैसा कि आपने Rohit Sharma के स्टेटमेंट पे सुना कि shreyas iyer जल्द ही Team India में वापसी कर सकते हैं, ये बहुत ही अच्छी बात है Team India के लिए, क्योंकि अगर देखा जाए पहले तो ये खबरें आ रही थी कि shreyas iyer और kl rahul दोनों ही फिट नहीं हो पाएंगे asia cup तक, लेकिन अब खबरें आ रही है कि kl rahul जो है वो सिलेक्शन के लिए अवेलेबल हैं और shreyas iyer पर थोड़ा सा संशय बना हुआ है, उनको asia cup खेलना है कि नहीं खेलना है, ये थोड़ा सा प्रॉब्लम है, क्योंकि वो फिट तो हो चुके हैं लेकिन cricket के लिए इतने ज़्यादा फिट नहीं हुए। लेकिन उसके बाद से आपको बता दें कि अगर asia cup नहीं भी खेलते हैं तो वर्ल्ड कप में तो वो खेलते हुए ज़रूर नजर आएंगे, लेकिन इससे भी Team India को एक डिसएडवांटेज देखने को मिलेगा, क्योंकि shreyas iyer लास्ट अपना जो इंटरनेशनल मैच था वो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेला था, जब बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी चल रही थी, ऑस्ट्रेलिया इंडिया आई हुई थी, इंडिया ऑस्ट्रेलिया का मैच चल रहा था, उस वक्त shreyas iyer ने खेला था। उस वक्त उनकी कमर में दर्द था, फिर सर्जरी हुई, उसके बाद से फिर एनसीए में रिहैब कर रहे थे और आपको बता दें कि उसके बाद से उन्होंने कोई मैच नहीं खेला है, तो ये काफ़ी एक लंबा अरसा हो जाएगा उन्हें cricket फील्ड से दूर रहे हुए। उसके बाद से जब वो वापसी करते हैं तो वो बैटिंग कर पाते हैं या फिर नहीं कर पाते हैं, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन Team India के पास दूसरा कोई ऑप्शन भी नहीं है। suryakumar yadav को लगातार मौके दिए जा रहे हैं, लगातार उन्हें उस पोजीशन पर ट्राई किया जा रहा है, लेकिन वो लगातार फ्लॉप हो रहे हैं। इस वजह से Team India के पास ऑप्शन भी नहीं है। shreyas iyer जब आएंगे सिलेक्शन के लिए अवेलेबल होंगे तो उन्हें ही टीम में शामिल करना पड़ेगा और तभी इसीलिए Team India की जो प्रॉब्लम है नंबर चार की, तभी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है जब shreyas iyer आएंगे तब, वरना फिर विराट कोहली को नंबर चार पे आके बल्लेबाजी करनी पड़ेगी, क्योंकि विराट कोहली ऐसे हैं जो नंबर चार की प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, वरना फिर इंडिया के पास कोई भी दूसरा ऑप्शन नजर नहीं आ रहा है। बाकी आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं shreyas iyer को दोबारा से cricket के मैदान पर देखने के लिए, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और साथ ही साथ Toofan Sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।